Hello everyone, welcome to study time. R O A R O 2021 एवं पी सी एस 2021 के लिए सामान्य अध्ययन की जो टेस्ट सीरीज चल रही है हिस्ट्री की, इसका आज हम प्रैक्टिस सेट का चौदहवां क्लास करने वाले हैं। और यहाँ पर टॉप 25 जनरल स्टडीज़ के जो क्वेश्चन होते हैं वो हम करते हैं, जो ro ARO एवं पी सी एस के एग्ज़ाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। कल आपकी क्लास नहीं हुई थी चूँकि कल संडे था, तो हम छः दिन ये क्लास करेंगे, सोमवार से लेकर शनिवार तक, और संडे को आपका जो है ऑफ रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। तो आज की क्लास का पहला क्वेश्चन है, अधोलिखित में से कौन गुप्तकालीन स्वर्ण मुद्रा है? ए कौड़ी, बी दीनार, सी निस्क, डी पड़। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है ये होगा बी दीनार। ठीक है, याद रखिएगा, स्वर्ण मुद्रा जो थी गुप्त काल में उसे क्या बोला जाता था? दीनार। ठीक है, तो आप एक कॉपी बना लीजिए, उसमें जो आंसर है वो लिखते जाइए, आपके जो आंसर हैं, और जो करेक्ट आंसर हो उसे भी आप लिखते जाइए, और फिर देखिए कि आपका स्कोर कितना है, और आपको जो क्वेश्चन नहीं आ रहे थे उन्हें आप माइंड में रखिए, ध्यान रखिए, और जो यहाँ पर एक्स्ट्रा बातें बताई जाती हैं इस क्वेश्चन के अलावा उससे जुड़ी हुई, उन्हें भी ध्यान दीजिए। जैसे कि गुप्त काल में जो स्वर्ण मुद्रा थी उसे हम दीनार के नाम से जानते थे, लेकिन जो चीनी यात्री फाह्यान आया था उसने बताया था, उसके अनुसार था कि दैनिक क्रिया के लिए जो हम क्रय विक्रय करते हैं, चीज़ें लेते हैं कुछ भी, जैसे कि आपको डेयरी मिल्क खरीदना है, कुछ भी खरीदना था, उस टाइम तो डेयरी मिल्क नहीं आती थी, जो भी खरीदते थे तो उसके लिए कौड़ियों का यूज़ करते थे लोग। ठीक है, तो इस बात को याद रखिएगा, उस टाइम पे कौड़ियों का यूज़ करते थे, और आज उसकी दो कौड़ी की कीमत है, कोई भी कीमत नहीं है। ठीक है, तो उस टाइम पे कौड़ियों का यूज़ करते थे। जैसे अभी हम चिल्लर का यूज़ करते हैं, एक रुपये, दो रुपये, पाँच रुपये, दस रुपये का, और दो हज़ार का नोट जो है वो दबा के रखने के लिए होता है, वैसे ही उस टाइम पे भी होता था। ठीक है, चलिए अगला सवाल है, गुप्तकालीन रजत मुद्राओं को नाम दिया गया था। ए करसापण, बी दीनार, सी रूपक, डी निस्क। तो जो स्वर्ण मुद्राएं थीं वो तो हमने देख लिया पिछले क्वेश्चन में। जो रजत मुद्राएं थीं, चांदी के सिक्के थे, उन्हें किस नाम से जानते थे? तो इसका जो करेक्ट आंसर है ये है रूपक। ठीक है, तो सोना और चांदी बहुत प्रिय था उस टाइम भी और आज भी। चलिए अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किस गुप्त शासक ने सर्वप्रथम सिक्के जारी किए? ए चंद्रगुप्त प्रथम, बी घटोत्कच, सी चंद्रगुप्त चंद्रगुप्त, डी श्रीगुप्त। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है ये है ए चंद्रगुप्त प्रथम। ठीक है, याद रखिएगा चंद्रगुप्त प्रथम यहाँ पर करेक्ट आंसर है। ये ऐसा गुप्त शासक है जिसने सबसे पहले जो सिक्के थे वो जारी किए थे। समुद्रगुप्त ने भी सिक्के जारी किए थे, लेकिन ये इसके बाद में आया था, ठीक है। तो सबसे पहले कौन हुआ? चंद्रगुप्त, ठीक है, ये याद रखिएगा। चलिए अगला सवाल है, गुप्त काल में लिखित संस्कृत नाटकों में स्त्री और शूद्र बोल बोलते थे, तो कौन सी भाषा बोलते थे? A Sanskrit, B Prakrit, C Pali, D Shauraseni. तो कौन सी भाषा बोलते थे? तो ये लोग बोलते थे प्राकृत, ठीक है। याद रखिएगा जो स्त्री लोग थी और शूद्र लोग थे ये नाटक में प्राकृत भाषा का यूज़ करते थे, और जो उच्च वर्ण के लोग होते थे वो संस्कृत भाषा बोला करते थे, ठीक है। चलिए अगला सवाल है, सती प्रथा का प्रथम अभिलेखीय साक्ष्य प्राप्त हुआ है। ए एरण से, बी जूनागढ़ से, सी मंदसौर से, डी सांची से। तो इसका जो करेक्ट आंसर है ये होगा ए एरण से, ठीक है। जो प्रथम अभिलेखीय साक्ष्य है सती प्रथा का, ये कहाँ से प्राप्त होता है? एरण से। और यहाँ पर हमें पता चलता है कि जो गोपराज नामक सेनापति था उसकी स्त्री के सती होने का उल्लेख इसमें मिलता है, और ये 510 ईस्वी के टाइम का है, तो याद रखिएगा गोपराज नामक जो सेनापति था इसकी स्त्री के सती होने का उल्लेख यहाँ पर मिलता है एरण अभिलेख से, ठीक है। चलिए अगला सवाल है, गुप्त संवत की स्थापना किसने की? ए चंद्रगुप्त वन, दूसरा श्रीगुप्त, तीसरा चंद्रगुप्त दो, चौथा घटोत्कच। तो किसने की है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है ये है ए, यानी कि चंद्रगुप्त वन, ठीक है। और 319 ईस्वी जो है प्रारंभिक तिथि थी इनके संवत की, कब थी? 319 ईस्वी, ये प्रारंभिक तिथि थी, तो इस चीज़ को याद रखिएगा। चलिए अगला सवाल है, सूची एक को सूची दो से मिलान कीजिए तथा नीचे दिए गए कूटों का प्रयोग करके सही उत्तर जो है वो चुनिए। सम्राट अशोक, सम्राट अशोक, समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त द्वितीय, स्कंदगुप्त और विरुद्ध में है परक्रम, प्रियदर्शनी, क्रमादित्य, विक्रमादित्य। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो करेक्ट आंसर इसका है सी, यानी कि दो एक चार तीन, ठीक है, दो एक चार तीन। अशोक को क्या बोलते थे? प्रियदर्शनी, आपने जाना ही है, पिछली क्लास में बताया गया है। दूसरा है समुद्रगुप्त को क्या बोलते थे? परक्रमांक, ठीक है। और तीसरा का क्या है? चौथा है, तीसरे का फोर, सी का फोर, चंद्रगुप्त द्वितीय को विक्रमादित्य भी बोलते हैं, ठीक है। और स्कंदगुप्त को क्रमादित्य, तो याद रखिएगा इन सारी चीज़ों को। चलिए अगला सवाल है, नगरों का क्रमिक पतन किस काल की एक महत्वपूर्ण विशेषता थी?
किस काल में जो नगर थे वो धीरे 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 ख़त्म हो रहे थे? ए गुप्त काल, बी प्रतिहार युग, सी राष्ट्रकूट युग, डी सातवाहन युग। तो ये जो करेक्ट आंसर होगा इसका ये है गुप्त काल। ठीक है, याद रखिएगा ए इसका करेक्ट आंसर हुआ गुप्त काल। इसमें जो नगर थे, बड़े बड़े नगर थे, यहाँ तक कि जैसा कि पाटलिपुत्र है, ये नगर थे, ये धीरे धीरे ख़त्म होने लगे थे और गांव बनने के कगार पे आ गए थे, गांव बनने लगे थे ये नगर, सारी व्यवस्थाएं ख़त्म हो रही थी धीरे धीरे। चलिए अगला सवाल है, किस शासक वंश ने मंदिरों एवं ब्राह्मणों को सबसे अधिक अनुदान में दिया था, सबसे अधिक ग्राम अनुदान में दिया था? ए गुप्त वंश, बी पाल वंश, सी राष्ट्रकूट वंश, डी प्रतिहार वंश। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? किस शासक वंश ने मंदिरों एवं ब्राह्मणों को सबसे अधिक ग्राम अनुदान में दिया था? तो इसका करेक्ट आंसर जो है ये है गुप्त वंश ने। ठीक है, तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है ये होगा ए, यानी कि गुप्त वंश। चलिए अगला सवाल है, प्राचीन भारत में किस वंश का शासनकाल स्वर्ण युग कहा जाता था या कहा जाता है? A Maurya, B Shunga, C Gupta, D Magadha. तो इसका करेक्ट आंसर बहुत से बच्चे जो है मौर्य समझ लेंगे क्योंकि चंद्रगुप्त मौर्य थे, तो ऐसा नहीं है। जो स्वर्ण युग माना जाता है ये करेक्ट आंसर सी होगा, गुप्त वंश को माना जाता है। ठीक है, चलिए इसे क्लासिक युग भी बोला जाता है या फिर भारत का जो पेरिक्लीन युग है ये भी कहा जाता है। तो याद रखिएगा, ये भी अक्सर आपसे एग्जाम में स्वर्ण युग ना पूछ के आपसे क्लासिक युग या भारत का पेरिक्लीन युग पूछ लेगा, तो ये भी गुप्त वंश को ही बोला जाता है। चलिए अगला सवाल है, निम्न में से किस काल में स्त्रियों की पुरुषों से बराबरी थी? मतलब स्त्री और पुरुष समान थे, एक बराबर थे। ए गुप्त काल में, बी मौर्य काल में, सी चोलों में, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो करेक्ट आंसर है ये होगा सी, यानी कि पुरुष हमेशा से आगे रहे हैं और स्त्रियों को उतनी जो है चीज़ें नहीं मिली हैं, उतना बराबरी का अधिकार नहीं मिला है। केवल जो ऋग्वैदिक काल था उसमें थोड़ी बहुत जो है स्त्रियों को बराबरी मिली थी पुरुषों के, लेकिन उसके बाद किसी भी काल में ना गुप्त हो, मौर्य हो, चोल हो, कुछ भी हो, कहीं पर भी स्त्रियों को वैसा अधिकार, उतना बराबरी का अधिकार नहीं मिला है। ठीक है, चलिए अगला सवाल है, गुप्त युग में भूमि राजस्व की दर क्या थी? ए उपज का चौथा भाग, उपज का छठा भाग, उपज का आठवां भाग, उपज का आधा भाग। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर आपका बी होगा, उपज का छठवां भाग। ठीक है, ये गुप्त युग में जो भूमि राजस्व था वो कितना लगता था? छठवां भाग। चलिए अगला सवाल है, और एक चीज़ और याद रखिएगा, जो भूमि कर होता था, ठीक है, जो भूमि कर होता था इसे उद्रंग भी बोलते थे। तो ये भी याद रखिएगा कि भूमि कर को उद्रंग नाम से भी जानते थे।
उद्रंग, ठीक है, इस नाम से भी जाना जाता था, या फिर भाग कर भी बोल देते थे। तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है, इन बातों का भी ध्यान रखिएगा। चलिए अगला सवाल है, धर्मशास्त्रों में भू राजस्व दर क्या थी? ए एक बटे तीन, बी एक बटे चार, सी एक बटे छः, डी एक बटे आठ। तो इसका भी करेक्ट आंसर एक बटे छः होगा, यानी कि छठवां भाग। तो ये भी याद रखिएगा कि अगर धर्मशास्त्र लिखा है या गुप्त लिखा है तो सेम करेक्ट आंसर वही होगा, या फिर आपसे हिंदू पूछ लेता है कि हिंदू वैदिक उसमें, ठीक है, हिंदू विधि में, तो वो भी एक बटे छः ही होगा, सेम चीज़ है सारी। चलिए अगला सवाल है, किस प्रकार की भूमि को अप्रहत कहा जाता था? ए बिना जुती हुई जंगली भूमि, बी संचित भूमि, सी घने जंगल वाली भूमि, डी जोती हुई भूमि। उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो करेक्ट आंसर है ये है ए बिना जोती हुई जंगल की भूमि को अप्रहत कहा जाता था। तो इस बात का याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल है, गुप्त साम्राज्य द्वारा निम्न में से किन्हें कर रहित कृषि भूमि प्रदान की जाती थी? ए सैन्य अधिकारियों को, बी सिविल अधिकारियों को, सी ब्राह्मणों को, डी दरबारी विद्वानों को। तो करेक्ट जो आंसर होगा ये होगा सी ब्राह्मणों को। ब्राह्मणों को गुप्त साम्राज्य द्वारा जो कर रहित भूमि थी ये दी जाती थी। भूमि तो दी ही जाती थी, साथ में ऐसी भूमि जिस पर कोई टैक्स नहीं लगता था, कोई कर नहीं लगता था, ठीक है। गुप्त काल में मंदिरों और ब्राह्मणों को जो भूमि दान में दी जाती थी उस और तो उसे किस नाम से कहते थे? उसे अग्रहार कहते थे, ठीक है। तो भूमि का नाम भी याद रखिएगा, आपसे पूछ लेंगे तो वो भी सही होना चाहिए आपका, अग्रहार, ठीक है। जो गुप्त काल में मंदिरों और ब्राह्मणों को जो भूमि दान में दी जाती थी उसे अग्रहार कहते थे, अग्रहार के नाम से जानते थे, ठीक है। और ये भूमि कैसी रहती थी? कर मुक्त रहती थी, कोई भी इस पे टैक्स नहीं लगता था। चलिए अगला सवाल है, प्राचीन भारत में सिंचाई कर को कहते थे? ए विदक भागम, बी हिरण्य, सी उदरंग, डी उप उपरनिका। तो इसका जो करेक्ट आंसर है ये है विदक भागम, यानी कि ए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। तो प्राचीन भारत में सिंचाई कर को क्या कहते थे? विदक भागम। और जो हिरण्य है ये जो है मौर्य काल में कहते थे इसको, ठीक है, याद रखिएगा। मौर्य काल में क्या कहते थे? हिरण्य कहते थे, जो नगद कैश में टैक्स लिया जाता था उसको कहते थे, ठीक है। जो विदक भागम है इसे उदक भागम, भागम भी कहते हैं। तो आपसे अगर उदक भागम भागम पूछ ले तो ये भी याद रखिएगा, सेम चीज़ है, चाहे आपसे विदक भागम बोले या फिर उदक भागम बोले, ठीक है, दोनों एक ही चीज़ है, कंफ्यूज मत हो जाइएगा, दोनों एक ही नाम है, विदक भागम या फिर उदक भागम, ठीक है। भारतीय प्राचीन में, प्राचीन भारत में सिंचाई कर को कहते थे और मौर्य काल में हिरण्य को कहते थे, जो कैश टैक्स में लिया जाता था, टैक्स जो टैक्स था सॉरी कैश में लिया जाता था, ठीक है। चलिए अगला है, तोरमाण किस जातीय दल का था? ए सिथियन, बी हूण, सी यूची, डी शक। तो इसका जो करेक्ट आंसर है ये है बी, यानी कि हूण। और ये कौन था?
दूसरे हूण आक्रमण का नेता था। तो याद रखिएगा, आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि दूसरे हूण आक्रमण का नेता कौन था, तो ये भाई साहब तोरमाण थे। ठीक है, चलिए अगला सवाल है, चीनी यात्री जिसने छठी शताब्दी में भारत दर्शन किया। A Yuan Chwang, B Fahien, C Sung Yun, D I Ching. नाम भी एकदम अजीब ही रहते हैं इन सबके। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है ये है सी सुंग युन। ठीक है, सुंग युन क्या थे? ये भाई साहब छठवीं शताब्दी में भारत दर्शन करने आए थे। जितने भी चीनी थे ये भारत दर्शन करने आते थे, और अब ससुरे खुद नहीं आते हैं, अब क्या करते हैं, वायरस भेज देते हैं। तो अब देखिए ये भाई साहब आए थे और कब आए थे? 518 ईस्वी में आए थे। ठीक है, 518 ईस्वी में ये आए थे और तीन साल तक बढ़िया ऐश से रहे थे यहाँ पर। ठीक है, चलिए दो हज़ार, दो हज़ार, सॉरी, दो हज़ार इक्कीस बोल रहे हैं, तीन साल तक रहे थे, 518 से 521 तक। ठीक है, और बढ़िया बौद्ध धर्म के जितने भी वो सारी चीज़ें होती थी एकत्र करते रहते थे। चलिए अगला सवाल है, कहा जाता है कि शतरंज का खेल उद्भुत या ओरिजिनेट हुआ था, कहाँ हुआ है? ए चीन में। तो चीन में तो खेल वेल कुछ नहीं ओरिजिनेट होता है, वहाँ सिर्फ वायरस वायरस ओरिजिनेट होता है, चाहे वो रोडा वायरस हो, हंटा वायरस हो, पता नहीं कौन कौन सा घंटा वायरस, सब तो वहीं से आता है। बी ईरान में, सी इंडोनेशिया में, डी भारत में। तो इसका जो करेक्ट आंसर है, शतरंज हमारे यहाँ से शुरू हुआ है, भारत से, फिर ईरान गया, फिर बाकी यूरोपीय देश में चला गया। ठीक है, चलिए अगला, और भारत में इसे किस नाम से जानते थे? तो भारत में इसे चतुरंग नाम बोलते थे। ठीक है, इसका नाम क्या था? चतुरंग, चार रंग का होता था तो शायद इस वजह से बोलते होंगे। ठीक है, चलिए अगला सवाल है, शूद्रक द्वारा लिखी हुई प्राचीन भारतीय पुस्तक मृच्छकटिकम का विषय था। ए एक धनी व्यापारी और एक गणिका की पुत्री की प्रेम कथा, बी चंद्रगुप्त द्वितीय का की पश्चिम भारत के शक क्षत्रपों पर विजय, सी समुद्रगुप्त के सैन्य अभियान तथा सैन्य शौर्यपूर्ण कार्य, डी गुप्त वंश गुप्त राजवंश के एक राजा तथा कामरूप की राजकुमारी की प्रेम गाथा। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या है? तो करेक्ट आंसर जो है ये है ए, यानी कि एक धनी व्यापारी और एक गणिका की पुत्री की प्रेम कथा है ये, जो इनकी लव स्टोरी है। ठीक है, और नाम याद रखना चाहिए, चारुदत्त नामक जो ब्राह्मण था, चारुदत्त नामक ब्राह्मण सार्थवाह एवं गणिका की पुत्री वसंत सेना थी। इनकी लव स्टोरी का वर्णन किया गया है कि कैसे ये मिले, कैसे ये मिलते थे, कैसे बाबू सोना जानू खाना होना ये सब होता था, बाबू ने खाना खाया, टट्टी किया, पानी पिया, ये सब पूछना, ये सारी स्टोरी इसमें आराम से बढ़िया से लिखी हुई है। और कौन ऐसा ये महान व्यक्ति था जो लिखता रहता था बैठ के। ठीक है, तो याद रखिएगा जो ये है मृच्छकटिकम, इसमें बढ़िया से स्टोरी, लव स्टोरी लिखी हुई है गणिका की पुत्री की और धनी व्यापारी जो है, ठीक है, चारुदत्त नामक ब्राह्मण। ठीक है, तो नाम याद रखिएगा, आपसे पूछ सकता है। चलिए अगला सवाल है, प्राचीन सांख्य दर्शन में किसका महत्वपूर्ण योगदान है? ए कपिल का, बी गौतम का, सी नागार्जुन का, डी चार्वाक का। तो सांख्य दर्शन आपको पता होना चाहिए कि महर्षि कपिल ने दिया हुआ है। ठीक है, चलिए अगला है, योग दर्शन के प्रतिपादक है A Patanjali, B Gautam, C Jaimini, D Shankaracharya. तो इसका करेक्ट आंसर है योग दर्शन सब बहुत अच्छे से भली भांति परिचित होंगे पतंजलि से। ठीक है, चलिए अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन एक अष्टांग योग का अंश नहीं है? ए अनुस्मृति, बी प्रत्याहार, सी ध्यान, डी धारणा, ई इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो करेक्ट आंसर है ये है ए यानी कि अनुस्मृति, ये अष्टांग योग का अंश नहीं है। तो ये थे आज के महत्वपूर्ण क्वेश्चन। मिलते हैं कल नई क्लास के साथ। अगर आपका कोई सजेशन है तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। Thank you.